हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं जय बारे आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप एक नए यूट्यूबर है मेरी तरह और YouTube चैनल पे आप वीडियो बना के बहुत ही मेहनत करते हो, फिर भी व्यूज़ बहुत ही डाउन आ रहे हैं, बहुत ही कम व्यूज़ आ रहे हैं, तो दोस्तों इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? दोस्तों आप सबको बता दूं कि YouTube पे हर कोई बंदा आके बहुत मेहनत करता है, उसके बहुत सारे ड्रीम होते हैं कि एक दो वीडियो अपलोड करने के बाद मेरे चैनल पर अच्छे खासे व्यूज़ आएंगे, लेकिन फिर भी व्यूज़ नहीं आते। तो दोस्तों इसके लिए YouTube ने बहुत ही ऐसे अच्छे अच्छे फीचर दिए हैं जिसका यूज़ करके आप आपके वीडियो के अंदर बहुत ही अच्छे तरह से व्यूज़ ला सकते हो। Dosto Jaise Ki Aap सबको पता ही होगा कि आप यहाँ पे मेरे वीडियोस देख रहे हो। दोस्तों मैं बहुत ही मेहनत करता हूँ वीडियोस के पीछे और बहुत ही मेहनत करके वीडियो बनाता हूँ, लेकिन फिर भी मेरे चैनल पे व्यूज़ बहुत ही कम आते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें हिम्मत नहीं हारना है, कोई ना कोई एक्टिविटी करते रहना है, ठीक है। तो मैं आज आपको एक YouTube का ऐसा फीचर बताऊंगा जिसके ज़रिए आपके चैनल पे थोड़े बहुत व्यूज़ आ सकते हैं। तो दोस्तों ये कौन सा फीचर है, कैसे काम करता है, किससे आपके चैनल पे व्यूज़ आ सकते हैं, तो उसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना है। तो चलिए दोस्तों मैं आज ये फीचर है उसका नाम आपको बता देता हूँ कि ये फीचर का नाम है end screen. सबसे पहले ये जानना ज़रूरी होता है कि end screen होता क्या है। दोस्तों मैं आप सबको बता दूं कि आप बहुत सारे चैनल के वीडियोस देखते हो और उस वीडियोस के पीछे जब वीडियो पूरा होने का एंड आता है तब 21 सेकंड जब बाकी रह जाते हैं तब आपको कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे उस वीडियो पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों ये जो सिंबल होते हैं लास्ट के अंदर जो वीडियोस आपके यहाँ सामने शो होती है उसे हम end screen बोलते हैं और end screen के ज़रिए हम बहुत ही अच्छे खासे व्यूज़ भी ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये end screen कैसे काम करता है, इसे कैसे हम अपने वीडियो पे लगाते हैं और कैसे लगा के हम व्यूज़ ला सकते हैं, तो इसके ऊपर पूरी बात करेंगे। तो दोस्तों ये जो end screen होता है उसे हम अपने वीडियो के अंदर किस तरह से ऐड करें, तो दोस्तों किस तरह से आप अपने ही वीडियो के अंदर आपके बहुत सारे वीडियोस को प्रमोट कर सकते हो, इसको लेकर आज हम बात करेंगे। तो इसके लिए आपको सबसे पहले मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर जाना पड़ेगा और वहाँ पर दोस्तों मैं आप सबको सिखाऊंगा कि आप end screen को कैसे वहाँ पर आपके वीडियो के अंदर लगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो पर, क्योंकि मैं आप सभी को दिखाने वाला हूं कि आप end screen को कैसे यहां पे लगा सकते हैं, जिसके जरिए आपके चैनल पे व्यूज़ भी बहुत अच्छे खासे मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए सीधा वीडियो की ओर बढ़ते हैं और सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नया आए हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, हो सके तो शेयर करके हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना।
तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद क्रोम ब्राउज़र में ही आपको YouTube को ओपन कर देना है। तो चलिए हम यहाँ से YouTube को ओपन कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर दिया है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके सामने ये जो पेज ओपन होगा तो आपके सामने ऊपर की ओर आप नज़र करोगे तो तीन डॉट आपको दिखाई देंगे। तो तीन डॉट पे आपको क्लिक कर देना है और नीचे आने के बाद आपको डेस्कटॉप साइड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने ये पेज कुछ इस तरह से शो हो जाएगा।
उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं पेज को थोड़ा जूम करके आपको दिखा लेता हूँ कि यहाँ पे आप नज़र करोगे तो यहाँ ऊपर की ओर आपके चैनल का एक लोगो दिखाई देगा। तो सिंपली आपको उस लोगो पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह का एक ऑप्शन का जो सिंबल होगा वो आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ से YouTube स्टूडियो पर क्लिक कर देना है। जैसे आप YouTube स्टूडियो पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज होगा वो कुछ इस तरह से शो हो जाएगा। तो यहाँ से मैं पेज को थोड़ा जूम करता हूँ और आपको अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप नज़र करोगे तो यहाँ पे आपको एक वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो दूसरे नंबर में है वो वीडियो का ऑप्शन है। तो सिंपली आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही वहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपके सामने आपके चैनल के अंदर जितने भी वीडियो होंगे वो वीडियो आपके सामने शो हो जाएंगे। तो अब आपको करना क्या है, आप जिस वीडियो पे end screen लगाना चाहते हो उस वीडियो को सिंपली यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि मुझे ये वाली वीडियो पे end screen लगाना है, ठीक है। तो सिंपली मैं ये वाली वीडियो को यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ। जैसे आप वहाँ पे टच करोगे तो आपके सामने ये जो चार पांच ऑप्शन है वो ओपन हो जाएंगे। तो आपको सिंपली ये जो पेंसिल वाला निशान है तो सिंपली आपको पेंसिल वाले निशान पे क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। ये जो पेज होगा वो कुछ इस तरह से आपके सामने शो हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जिससे कि आप बहुत सारा सेटिंग कर सकते हो। लेकिन आपको अभी सिंपली end screen लगाना है तो मैं आपको end screen के बारे में बताऊंगा कि end screen लगाने के लिए आपको यहाँ पे एक नज़र करनी है कि आप यहाँ पे देखोगे तो आपको end screen का एक ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। उसके अंदर आपको बहुत सारे end screen के लिए ये जो टेम्पलेट होंगे वो मिल जाएंगे। तो सिंपली आपको यहाँ से कोई भी एक टेम्पलेट लेना है। तो चलिए सिंपली यहाँ से मैं एक टेम्पलेट लेता हूँ, ये वाला, ठीक है। तो ये वाला जब मैं लेता हूँ तो यहाँ पे साइड के अंदर आपकी वीडियो भी शो होंगी जिस वीडियो पे आप लगाना चाहते हो। तो सिंपली आपके सामने यहाँ पे एक ऑटोमेटिकली सिंबल बन के आ जाएगा, वो आपका सब्सक्राइब बटन होगा। अगर वहाँ पे कोई क्लिक करेगा वीडियो के अंदर तो वो सीधा आपके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकता है। और यहाँ पे एक दूसरा यहाँ पे जो सिंबल दिख रहा है आपके सामने वो होगा आपके end screen का। तो सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप वहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको यहाँ पे मोस्ट रिसेंट अपलोड पे क्लिक कर देना है, ठीक है।
तो वहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो भी वीडियो होगा वो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। लेकिन आप कोई वीडियो सिलेक्ट करना चाहते हो, वो वीडियो अगर आप सिलेक्ट कैसे करना चाहते हो तो मैं वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। चूज़ यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिया गया है चूज़ स्पेसिफिक वीडियो। तो सिंपली आप वहाँ पे जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर आपके चैनल के जितने भी वीडियोस होंगे वो बहुत सारे वीडियोस यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो सिंपली आपको उसमें से कोई भी एक वीडियो लेना है जो आप end screen के अंदर लगाना चाहते हो। तो सिंपली मैं ये वीडियो ये वीडियो लगाना चाहता हूँ, तो सिंपली मैं उस वीडियो पे जैसे क्लिक करता हूँ तो ये वीडियो यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे मैं सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं सेव के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो वो वीडियो हमारी यहाँ पे सेव हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो आपकी सेव हो चुकी है और सेव होने के बाद जैसे भी कोई आपका सब्सक्राइबर आपकी वीडियोस देखता है तो क्या होगा कि आपका वीडियो जब ख़त्म होने के 21 सेकंड बाकी रह जाते हैं तब ये जो आपने वीडियो ऐड करी उसके अंदर वो वीडियो उसको दिखाई देगी, तो वो डायरेक्ट वहाँ पे क्लिक करके आपकी उस वीडियो पर भी जा सकता है। इसका यूज़ करना चाहिए ताकि आपको भी आगे जाके थोड़ा बहुत व्यूज़ मिल सके। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना, हो सके तो शेयर करके हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।